नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। जैसा कि हम जानते हैं, भारत में अनेक त्यौहार मनाए जाते हैं। जितने धर्म हैं उतने ही अलग अलग त्यौहार हैं जो हमें कुछ न कुछ सीख देकर ही जाते हैं। लेकिन दिवाली हिंदू धर्म के लोग ही नहीं बल्कि जैन धर्म के लोग भी मनाते हैं। लेकिन जैन धर्म में मान्यता और महत्वता दोनों ही अलग है। देखा जाए तो यह त्यौहार दुख का दिन है, क्योंकि जैन धर्म के 24वें अंतिम तीर्थंकर भगवान महावीर हमसे बिछड़ गए, हमें छोड़कर चले गए। भगवान के निर्वाण के समय करोड़ों देवता और मनुष्य उनके अंतिम दर्शन के लिए आए। धनतेरस से भगवान ने आखिरी समय तक मनुष्य, जानवरों और देवताओं को पाप पुण्य पर 48 घंटे तक देशना दी। लेकिन खुशी का दिन इसलिए है क्योंकि परमात्मा ने दुखमय पापमय संसार को छोड़कर शाश्वत सुख मोक्ष को प्राप्त किया था। जन्म मरण से प्रभु का अब कोई नाता नहीं है। वो अपने सारे कर्म समाप्त कर निर्वाण को प्राप्त हो चुके हैं। जैन धर्म में इसे निर्वाण दिवस भी कहा जाता है। भगवान महावीर का निर्वाण pawapuri में हुआ था। भगवान महावीर के निर्वाण हो जाने से कार्तिक विधि अमावस्या को घोर रात्रि में अंधकार फैल गया था। भाव दीपक बुझ जाने से राजा देवताओं ने द्रव्य दीपक प्रगटाए, अतः उस दिन से दिवाली मनाई जाने लगी। दिवाली के दूसरे दिन नया वर्ष क्यों मनाते हैं? दिवाली के दूसरे दिन प्रभु वीर के प्रथम शिष्य गुरु गौतम को केवल ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। इसीलिए जैन धर्म में दिवाली के अगले दिन नूतन वर्ष के रूप में मनाया जाता है और एक दूसरे को बधाई दी जाती है। गौतम बुद्ध और गौतम स्वामी ये दोनों अलग अलग हैं। गौतम बुद्ध बौद्ध धर्म से ताल्लुक रखते हैं और गौतम स्वामी महावीर स्वामी भगवान के प्रथम शिष्य थे और ये जैन धर्म से ताल्लुक रखते हैं। भाई बीज क्यों मनाई जाती है? भगवान महावीर के निर्वाण हो जाने से उनके भाई नंदीवर्धन प्रभु के जाने का दुख विरह सहन नहीं कर पा रहे थे। वो विलाप कर रहे थे। यह देख बहन ने उन्हें सांत्वना दी। तभी से भाई बीज का त्यौहार प्रचलित हुआ। जैन धर्म में लक्ष्मी जी की पूजा क्यों होती है? जब तीर्थंकर गर्भ में होते हैं तब उनकी माँ 14 शुभ स्वप्न देखती हैं। उनमें एक लक्ष्मी जी भी होती हैं। दिवाली के दिन पहले प्रभु वीर की पूजा होती है, उसके बाद लक्ष्मी जी की पूजा होती है। जैन धर्म के मान्यता के अनुसार घर में आई हुई लक्ष्मी अगर राग द्वेष से आई हो या गई हो तो उसके लिए पश्चाताप और क्षमा मांगते हैं और यह संकल्प करते हैं कि आई हुई लक्ष्मी गलत कार्य में नहीं लगेगी बल्कि शुभ कार्य में ही लगेगी, ताकि सभी जीवों का कल्याण हो और लक्ष्मी पुण्य से मिलती है, यह ध्यान में रखेंगे। जैन धर्म में पटाखे नहीं जलाए जाते क्योंकि इससे वायुकाय के जीवों की हिंसा होती है जो हमारी आंखों से नहीं दिखते और कई जीव इसकी आवाज़ से डर भी जाते हैं और वे इधर उधर दौड़ने लगते हैं और इससे प्रदूषण भी होता है। जैन धर्म यह भी मानता है कि पटाखों से सरस्वती का भी अपमान होता है। उम्मीद करता हूँ दोस्तों यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। धन्यवाद।